Hello friends and welcome back to my YouTube channel AR EDUCATIONAL HUB and this is Namita. So जैसा कि आजकल हम लोग देख रहे हैं अपने कमेंट सेक्शन में कि आप लोग जे सी ई सी के थर्ड काउंसलिंग का वेट कर रहे हो, तो हम लोग सोचे एक वीडियो बना दें एग्रीकल्चर पे, ताकि आप लोगों को कुछ पता होना चाहिए कि आप लोग जिस कोर्स में एडमिशन लेने जा रहे हो, जिस कॉलेज में जा रहे हो, उसके बारे में पहले से कुछ आइडिया होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले ये बोलना चाहूँगी कि आप में से जो भी स्टूडेंट ऐसे हैं जो सीट मिल रहा होता है गवर्नमेंट सीट और वो छोड़ देते हैं, जैसे एग्रीकल्चर में होंगे कुछ स्टूडेंट जिनको सीट मिल रहा होगा और एम बी बी एस शायद नहीं मिला और एग्रीकल्चर में सीट मिल रहा है और वो लोग नहीं लेते हैं, नेक्स्ट ईयर के लिए फिर से वो लोग ड्रॉप कर लेते हैं। लेकिन अभी जैसा ये कोविड का सिचुएशन है, अभी हो सकता है कि फिर कब आ, कैसा कंडीशन आ जाए, आप लोगों का ऑनलाइन क्लास ही चलते रहे, तो इसमें आप लोगों का पढ़ाई बहुत डिस्टर्ब होगा। इसलिए जहाँ एडमिशन मिल रहा है आप लोग प्लीज़ ले लीजिए। और बात रहे गवर्नमेंट कॉलेज की, तो इसकी सीट कभी नहीं छोड़नी चाहिए, बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं। तो आज इस आज का जो मेरा ये वीडियो ये बेसिकली एग्रीकल्चर पे बेस्ड है। जैसे कि आ, मैं आज का वीडियो जो Birsa Agricultural यूनिवर्सिटी पे डाली हूँ, तो इसमें मैं बताने वाली हूँ कि वहाँ की फ़ीस स्ट्रक्चर, हॉस्टल फ़ी जो कि बहुत ज़्यादा ही कम है। अगर कोई एक मिडिल क्लास फैमिली या फिर कोई पुअर फैमिली से भी है, पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं, जो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं ज़्यादा फ़ी, उनके लिए भी बहुत बेनिफिशियल होगा, क्योंकि हॉस्टल फ़ी बहुत ही कम है और कोर्स भी बहुत कम है। आप आराम से आप लोग इसमें पढ़ाई कर सकते हो। उसके बाद वहाँ की प्लेसमेंट ये सब के बारे में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले आप लोग जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, कि हम लोग हमेशा कोई ना कोई इन्फॉर्मेशनल वीडियोस डालते रहते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं वहाँ के फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में। तो Birsa Agricultural यूनिवर्सिटी की जो कोर्स फ़ी है agriculture and B V S C that is veterinary science, इसकी कोर्स फ़ी आपकी टेन थाउजेंड पर ईयर है। लेकिन आप जब फर्स्ट ईयर में जब एडमिशन लोगे, जब कॉलेज में एडमिशन लेने जाओगे, तो आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा चार्ज भी किया जाएगा। तो जब फर्स्ट ईयर का आपसे चार्ज किया जाएगा तो वो टोटल है थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, क्योंकि उस टाइम पे बहुत सारे एक्स्ट्रा चार्ज भी इंक्लूड किए जाते हैं, जैसे लाइब्रेरी फ़ी, ये सब कुछ और भी बहुत सारे चार्ज इंक्लूड करके थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आपका फ़र्स्ट ईयर का फ़ी है। टोटल पूरे फर्स्ट ईयर का बस थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। फिर आप जब सेकेंड ईयर का फ़ी दोगे तो आपको सिर्फ़ और सिर्फ टेन थाउजेंड देना होगा। और फिर बात करते हैं हॉस्टल फ़ी की, तो हॉस्टल फ़ी आपकी है only two thousand per year, सिर्फ़ और सिर्फ दो हज़ार, जो कि ऐसे कोई नॉर्मल स्टूडेंट्स कहीं और पढ़ रहे होते हैं तो वो दो हज़ार अपने पर मंथ खर्च कर देते हैं, लेकिन आप लोगों का पूरे साल में सिर्फ दो हज़ार हॉस्टल फ़ी है।
तो अब आप खुद सोच लीजिए, आपको फ़ी इतना कम देना पड़ रहा है, कॉलेज अच्छी मिल रही है, तो आप एडमिशन क्यों नहीं लेना चाहोगे? और फिर आपको प्लेसमेंट भी अच्छी मिल जाती है। अगर आप अच्छे से पढ़ाई करो तो आपको अच्छी प्लेसमेंट मिलेगी, अच्छी सैलरी मिलेगी। तो आप जब एट्थ सेमेस्टर में होते हो, उस एट्थ सेमेस्टर से आप प्लेसमेंट के लिए एलिजिबल हो जाते हो, ठीक है। और जो प्लेसमेंट में आप लोग की जो पैकेज है वो मिनिमम जाती है four to six lakh per annum. और जिन लोगों को प्लेसमेंट नहीं मिल पाती है, नहीं हो पाती है, मे बी उन लोगों के परसेंटेज कम रहते हैं, सी जी पी ए कम रहते हैं कॉलेज में, इस वजह से नहीं मिल पाती, इंटरव्यू पास नहीं कर पाते हैं, तो उन लोगों, वो वैसे स्टूडेंट्स जो हैं वो लोग और भी दूसरे एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपेयर करते हैं, जैसे J R F, P C S और भी बहुत सारे हायर स्टडीज़ हैं जिसमें वो लोग फिर जाते हैं और उसमें भी बहुत ही अच्छा करियर है। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप एक ग्रेजुएटेड स्टूडेंट हो, आपको कोई जॉब नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं हो सकता। या तो आपको प्लेसमेंट बहुत अच्छा मिलेगा, और कुछ ही स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिन्हें प्लेसमेंट नहीं मिल पाता है due to their low C G P A, तो उन्हें भी डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। वो लोग अपने हायर स्टडीज़ के लिए प्रिपेयर करेंगे और फिर उन्हें और भी अच्छी जॉब मिलेगी। और अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो like S T, S C, O B C और ई डब्ल्यू एस भी, ई डब्ल्यू एस के लिए थोड़ा कम चांस है लेकिन है। और अगर आपके एजुकेशनल मार्क्स बहुत अच्छे हैं, लाइक कॉलेज में आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हो, या फिर आप जिस एग्ज़ाम के थ्रू आए हो, मतलब जे सी ई सी के थ्रू आपने एडमिशन लिया, आपके उसमें बहुत अच्छे मार्क्स हो, तो आप लोगों को जो सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू स्कॉलरशिप भी मिलती है, जो कि कॉलेज मतलब आप लोगों को हेल्प करेंगी स्कॉलरशिप दिलवाने में। तो आप लोगों का तो एक तो फ़ी भी इतना कम है और ऊपर से स्कॉलरशिप भी मिल रही है, तो आप लोग आराम से एडमिशन लेकर के इसमें पढ़ सकते हो। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो हॉस्टल में नहीं रहना चाहते, उनका घर पास में होता है, तो वो लोग कॉलेज के बाहर भी अपने घर में रह सकते हैं, वहाँ से भी आना जाना कर सकते हैं। लेकिन वहाँ कॉलेज का एक स्पेसिफिक टाइम होता है, उतने टाइम तक उन लोगों को कॉलेज से चले जाना होता है, बस इतना है। और अब आप लोग सोच लीजिए, आप लोगों को सीट छोड़ना है या फिर लेना है, क्योंकि सीट छोड़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, बेनिफिशियल होगा कि आप लोग सीट ले लें।